Turkey ने, Turkey के राष्ट्रपति एर्दोगान ने पाकिस्तान को दिखाए बड़े सारे सपने,
तो तैयब एर्दोगान जो हैं वो भारत की तरफ भी देख रहे हैं, उनसे भी ताल्लुकात बेहतर बना रहे हैं, और दूसरी तरफ वो इसराइल के जो प्रेसिडेंट हैं उनको नेक्स्ट मंथ अपने कंट्री में welcome कर रहे हैं। हमारा क्या हाल है कि हम इंडिया के साथ तिजारत के लिए तैयार नहीं हैं। हम कह रहे हैं कि नहीं दुश्मनी है, हम तो किसी सूरत तिजारत नहीं करेंगे, आगे इलेक्शन आ रहे हैं। तो एक तरफ दूसरों को बेवकूफ़ बनाया जाता है। तो तैयब एर्दोगान भी दूसरों को बहुत अच्छे, बल्कि सिर्फ पाकिस्तान को।
लेकिन उन्होंने जो ये यू टर्न मारा इससे पाकिस्तान हैरान है, Pakistani जर्नलिस्ट तो पागल हो चुके। Turkey ने, Turkey के राष्ट्रपति एर्दोगान ने पाकिस्तान को दिखाए बड़े सारे सपने, मुस्लिम उम्मा का नेता बनने का सपना, एक इस्लामिक चैनल का सपना, और यह भी दिखाया कि हम मुस्लिम उम्मा अगर एक हो जाएं और उसका लीडर वो तो खुद भी बनना चाहते थे, यहाँ इमरान खान बनना चाहते थे, खैर अब तो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर की कुर्सी जाने वाली है, लेकिन सपना ज़रूर दिखा दिया कि आप मुस्लिम उम्मा के राजा बन जाओगे, आप मुस्लिम उम्मा के लीडर बन जाओगे और पूरी दुनिया में आपको पूछा जाएगा।
हमारे बड़े ही दिल, हर दिल अजीज़, जिनके जिनके ऊपर पाकिस्तान की अवाम जान छिड़कती है, और हमारे वज़ीर आज़म ने उनके कहने पर पूरी कौम को अर्तुगरुल ड्रामा दिखाया। जनाब तैयब एर्दोगान साहब, प्रेसिडेंट ऑफ Turkey, Turkey के सदर तैयब एर्दोगान साहब ने अब ये फ़ैसला किया है कि वो इसराइल से एक बहुत ही ज़बरदस्त किस्म के रिलेशंस रखना चाहते हैं, और जो इसराइल के प्रेसिडेंट हैं वो नेक्स्ट मंथ Turkey के दौरे पर आ रहे हैं। और तैयब एर्दोगान ने एन टी वी को एक इंटरव्यू देते हुए ये कहा है कि वो इसराइल के साथ ताउन करने के लिए, उनके साथ उन कोऑपरेट करने के लिए तैयार हैं। और ये बात उन्होंने क्यों कही ये मैं आपको बाद में बताती हूँ, लेकिन आप पहले ये सोचिए कि तैयब एर्दोगान मुस्लिम उम्मा का वो फिगर हैं जो कहते हैं, जो समझते हैं कि अब सऊदी अरेबिया के बाद, यानी पहले तो आप समझते हैं कि मुस्लिम उम्मा का तसव्वुर ये समझा जाता था सिंबल सऊदी अरेबिया ही लीडर है, लेकिन तैयब एर्दोगान ने कहा कि मैं बनूंगा, मैं हूँ, मुझे तस्लीम किया जाए। उन्होंने भरपूर अपनी पूरी कोशिशें की। इस सिलसिले में उन्होंने ऐसे इस्लामिस्ट किस्म के जो हैं स्टेप्स लिए, इस तरह के लिए कि जिस पे उन्होंने कहा ख़ास तौर पर जो पैलेस्टीन का मामला है, फ़लस्तीन का मामला, वो तो वो अपनी जान से लगा के रखते हैं। वो कहते हैं इसराइल जो है वो फ़लस्तीन पर हमले करता है, उसके ख़िलाफ़ जारहियत करता है, हम किसी भी सूरत जो है वह कबूल नहीं करेंगे, ये बहुत बड़ा एक फ़ाशिस्ट है, और इस तरह की चीज़ें वो अक्सर कहते रहते हैं। इसके अलावा उन्होंने अपने मुल्क में तो ऐसा किया या नहीं किया, लेकिन पूरे पाकिस्तान को उन्होंने अर्तुगरुल ड्रामा दिखाया और सबको जो है वो जिहाद के पीछे लगा दिया।
गाजी अर्तुगुल देने के बाद तो सारे जैसे पाकिस्तान पागल हो गया, उन्होंने गाजी अर्तुगुल की मूर्तियां लगानी शुरू कर दी, जैसे पता नहीं गाजी अर्तुगुल ने क्या किया। गाजी अर्तुगुल जो था वो वो दिखाता था, जो शो था, टीवी शो था, वो ये दिखाता था कि कैसे मुसलमान लड़े दूसरे धर्मों से, तो उनको सिखाया दूसरे धर्मों से लड़ना। और खुद क्या किया उन्होंने, खुद उन्होंने इसराइल के राष्ट्रपति को Turkey आने की न्योता दे दिया और इसराइल के राष्ट्रपति ने वो न्योता स्वीकार भी कर लिया। ये न्योता जो विजिट होने वाली है, ये विजिट फरवरी मिडल में होने वाली।
अब आप देखिए कि अपने फ़ायदे के लिए, अपने मफाद के लिए कोई कंट्री कुछ भी कर सकता है। एक तरफ आप कितनी बड़ी मुनाफ्कत है कि तैयब एर्दोगान एक तरफ फ़लस्तीन का मसला उठाते हैं, उनके हक हक में नारे लगाते हैं मुसलमानों के लिए, झूठ बोलते हैं वो बहुत बड़ा, वो सिर्फ दिखावे के लिए ये करते हैं। अगर ऐसा है, फ़र्ज़ कीजिए उनके दिल में वाकई फ़लस्तीनियों का दर्द है, तो फिर उनको ये सिर्फ इस तरह के फ़ायदों के लिए, अपने मुल्क के लिए कुदरती गैस चाहिए, उनको अपनी ट्रेड बढ़ानी है, उनको ये चाहिए, उनको वो चाहिए, तो वो तो कोई हैसियत नहीं रखते ना फ़लस्तीन के मसले के सामने। तो एक तरफ दूसरों को बेवकूफ़ बनाया जाता है, तो तैयब एर्दोगान भी दूसरों को बहुत अच्छे, बल्कि सिर्फ पाकिस्तान को, हमारे वज़ीर आज़म को, हमारी कंट्री को, हमारे लोगों को हम खुद बेवकूफ़ बनाते हैं, उनको बताने की क्या ज़रूरत है। और दूसरी तरफ आप ये भी देखिए, एक तरफ हमारा क्या हाल है कि हम इंडिया के साथ तिजारत के लिए तैयार नहीं हैं। हम कह रहे हैं कि नहीं दुश्मनी है, हम तो किसी सूरत तिजारत नहीं करेंगे, आगे इलेक्शन आ रहे हैं, ये स्लोगन लेकर जाना है वज़ीर आज़म ने अवाम के पास। वो कहते हैं तिजारत नहीं होगी, हमने तिजारत नहीं की। और Turkey इंडिया से तिजारत कर रहा है, उसको ना सिर्फ ये कि उसको, क्योंकि वो मुश्किल सूरत हाल में इकॉनमी की, मैंने हमने पहले भी इसके ऊपर प्रोग्राम किया था, तो उसने जो है वो इंडिया से राब्ता कर लिया, वो उसके साथ जो है वो मुआहिदे भी कर रहा है, वो तिजारत के लिए भी जो है वो सारे अपने दरवाजे खोल रहा है, उसको मदद की ज़रूरत है। वो जानता है कि भारत से जो है एक बड़ी इकॉनमी है, उससे उसकी मदद मिल सकती है। तो तैयब एर्दोगान जो हैं वो भारत की तरफ भी देख रहे हैं, उनसे भी ताल्लुकात बेहतर बना रहे हैं, उनसे भी फ़ायदे हासिल कर रहे हैं और इंडिया के साथ भी बड़े अच्छे रिलेशंस कायम कर रहे हैं। और दूसरी तरफ वो इसराइल के जो प्रेसिडेंट हैं उनको नेक्स्ट मंथ अपने कंट्री में welcome कर रहे हैं, उनको आने की दावत दे रहे हैं, वो जाएंगे वहाँ पर, ताल्लुकात मज़ीद बेहतर बनेंगे।
वैसे तो एर्दोगान जो हैं बड़े कस्में खा रहे थे कि भैया मैं इसराइल जो है वो टेरर कंट्री है और मैं मुस्लिम उम्मा के साथ हूँ, लेकिन उन्होंने जो ये यू टर्न मारा, इससे पाकिस्तान हैरान है। Pakistani जर्नलिस्ट तो पागल हो चुके कि ये क्या हुआ, ये तो हमारे साथ खड़ा था, आज उधर खड़ा है दूसरी साइड, ये तो इंडिया के लिए, इंडिया के खिलाफ बोल रहा था, इसने कई जगह कश्मीर बोला, अब कश्मीर भी नहीं बोलता। ये हो क्या गया ऐसा तगड़ा इंडिया के, चलो चलो इंडिया से मान लिया, इंडिया से इसने कर ली, लेकिन यहाँ तो अपने दुश्मन से, जिसको हम दुश्मन माने बैठे हैं, भले ही सारे के सारे आ, क्या बोलते हैं अरब कंट्रीज़ ना मानते हो, अरब कंट्रीज़ उससे दोस्ती बना रहे हो, लेकिन हमने बोल दिया कि नहीं हम इसे दुश्मन मानते हैं। क्यों मानते हैं? क्योंकि हम मुसलमान, न्यूक्लियर बॉम्ब हमारे पास है, एटमी ताकत है हम, पूरे पूरे इस्लामिक कंट्री, पहला इस्लामिक एटम बॉम्ब है वो, जिसके ऊपर इन्होंने ये सोच लिया कि ये तो हमें अल्लाह ने दिया और अब पूरी पूरा इस्लामिक वर्ल्ड हमारे पैर छुएगा। ऐसा तो कुछ हुआ नहीं। साथ में जितने भी दोस्त हैं सारे के सारे धोखा देने लगे, कोई इनके साथ खड़ा नहीं। Turkey की इकोनॉमी टूटी और बुरी हालत में आ गई। Turkey को पता लगा कि नहीं यार ये मुस्लिम उम्मतों को हेल्प करने वाली है नहीं, हेल्प करेगा तो इंडिया करेगा, इसराइल करेगा, यूएस करेगा, तो इसी कैंप में आ लो, बेस्ट है। ये पाकिस्तान के पास क्या है, पाकिस्तान तो अपने खाने को ना है, मेरे को क्या देगा। तो इसलिए एर्दोगान ने पलटा मारा और पाकिस्तान को धोखा देते हुए वो इंडिया से दोस्ती की, इंडिया से ड्रोन कर कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं और दूसरे कॉन्ट्रैक्ट्स कर रहे हैं। साथ में इसराइल के प्रेसिडेंट को अपने पास विजिट पे बुला लिया, इसराइल प्रेसिडेंट भी खुश। वैसे जुलाई से अब तक, पिछले साल जुलाई से अब तक तीन बार बात हो चुकी है दोनों लीडर्स की, इजरायली प्रेसिडेंट और एर्दोगान की, टर्किश प्रेसिडेंट की, फ़ोन पर, और बड़ी अच्छी बातचीत हुई है। अपने इस मुस्लिम उम्मा के सपने में एर्दोगान ने किया क्या था? एर्दोगान ने यह किया था कि सऊदी अरेबिया से दुश्मनी ली, यूएई से दुश्मनी, इनफैक्ट यूएई को भी जा रहे हैं फरवरी में एर्दोगान मीटिंग करने, सबसे बेटर रिलेशंस बनाने शुरू कर दिए। उन्हें पता है इकोनॉमी बेटर जब तक नहीं होगी तो अगले साल आने वाले इलेक्शन में हारूंगा। और पाकिस्तान का क्या है, इसके इस चीज़ को कोई नहीं पूछता, इसे तो दूर ही रहो अच्छा है। ये जिसके साथ आया मुझे भी एफ ए टी एफ में ले गया, और क्या चाहिए, मैं तो फंस गया ना चारों ओर से, इसलिए मैं इस चक्कर में नहीं पड़ सकता। अर्दोगान जो थे उन्होंने उनके ऊपर सैंक्शंस भी लगे थे अभी, क्योंकि उन्होंने रशिया से एस फोर हंड्रेड खरीद लिया था, तो वो सैंक्शंस भी लिफ्ट कराना चाहते हैं। यार सैंक्शंस लिफ्ट हो, पैसा तो आए, मेरी इकोनॉमी कैसे चलेगी। तो एर्दोगान ने क्या किया, बेटर रिलेशंस बनाने के लिए इंडिया से बनाया, अब इसराइल से बना रहे हैं, यूएई से बना रहे हैं, सऊदी से भी बेटर रिलेशंस बनाने की बातचीत चल रही है हर जगह से।
अब मैं आपको बताती हूँ कि तैयब एर्दोगान ऐसा कर क्यों रहे हैं। तैयब एर्दोगान ऐसा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि वो इसराइल, यानी आप समझ लीजिए कि यूरोप, रोम के ज़रिए यूरोप से जो कुदरती गैस है, नेचुरल गैस, उस पर एक बड़ा कंपटीशन होता है और वो होता है Turkey, कब्रस और यूनान के बीच। और Turkey ये चाहता है कि ये जो नेचुरल गैस है इस पर उसकी इजारादारी कायम हो, वो इस कंपटीशन में जीत जाए, क्योंकि रोम से यूरोप आने वाली इजरायली नेचुरल गैस जो है, कुदरती गैस, उसमें एक बड़ा कंपटीशन रहता है। इस कंपटीशन में कब्रस और यूनान और Turkey ये कंट्रीज शामिल है और Turkey ये चाहता है कि उसकी इसके ऊपर इजारादारी हो और वो इस कंपटीशन में जीते। ये वजह है कि वो अपने ताल्लुकात इसराइल के साथ बढ़ाना चाहता है। सिर्फ यही नहीं है बल्कि वो ट्रेड भी उसके साथ मज़ीद आगे बढ़ाना चाहता है।